Hello guys, welcome back to my channel. आज हम लोग इस वीडियो में अनबॉक्स करेंगे OnePlus Nord C E three five G का। सो बॉक्स कंटेंट में सबसे पहली चीज़ जो आपको मिलेगी वो है इसका बिल, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो बॉक्स काफ़ी ही बेसिक तरीके का है, जो कि इसके पैकेजिंग से ही दिख रहा है। और पैकेट में आपको इसके अंदर ही इसका बैक कवर भी मिल जाता है, जो कि बिल्ड क्वालिटी वाइज काफ़ी अच्छा सॉफ्ट है, मटेरियल में रबड़ का है। और इसके साथ आपको सिम इजेक्टर टूल और इसके जो रेड केबल का कार्ड और कुछ वन प्लस नॉर्ड के स्टिकर्स पे मिल जाते। सो phone को रखते हैं अभी साइड में और देखते हैं बॉक्स कंटेंट में हमें और क्या-क्या देखने को मिलता है। इसमें इसका अडेप्टर इसके साथ ही मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। 80 वाट का fast charging सपोर्ट करता है ये phone. और इसका जो डेटा केबल मिलता है वो है type A to type C cable, जिसका लेंथ 1.2 मीटर का है, लगभग आप 1 मीटर ही मान सकते हैं। और केबल का क्वालिटी भी ठीक है, जैसा कि हमेशा वन प्लस का मिलता है रेड केबल, तो वो भी काफ़ी अच्छा है। तो बाकी सारे ब्रांड्स के हिसाब से अगर आप देखोगे तो नथिंग phone, आईफोन और सैमसंग ने अपने बॉक्स से चार्जर का जो अडेप्टर है वो देना बंद कर दिया है, बट इस ब्रांड में एटलीस्ट अभी तक ये दे रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात है। सो, यहाँ पे जो डिवाइस का फर्स्ट लुक है वो काफ़ी अच्छा और इम्प्रेसिव लगा। ओवरऑल जो इसका मैट है वो प्लास्टिक का है, बैक भी इसका प्लास्टिक है, बट ये देखने और टच करने पे जो फील है उसका थोड़ा प्रीमियम आता है। कोई भी फिंगरप्रिंट स्मचेस नहीं आते हैं इसमें। बैक की तरफ आपको दो कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलता है, जिसमें ऊपर की तरफ आपको 50 मेगापिक्सल का इसका जो मेन कैमरा सेंसर है और नीचे की तरफ दो कैमराज मिलते हैं, जिसमें एक माइक्रो और एक अल्ट्रा वाइड आपको मिलता है। अल्ट्रा वाइड 8 मेगापिक्सल का है और जो माइक्रो है वो 2 मेगापिक्सल का है, जो कि बिल्कुल ही यूज़लेस है। बाकी इसमें कोई भी फिंगरप्रिंट स्मजेस नहीं आते हैं। कैमरा मॉड्यूल भी देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे की तरफ आपको जो इसका लाउड स्पीकर है, टाइप सी चार्जिंग पिन और सिम ट्रे, जो कि आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। दो सिम या एक सिम और एक चिप आप यूज़ कर सकते हो। राइट साइड में आपको इसका वॉल्यूम रॉकर बटन और पावर बटन देखने को मिलता है।
सो फ्रंट साइड में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, सिक्स पॉइंट इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिलता है जो कि आउटडोर में भी क्लियरली विजिबल होता है। 950 निट्स ब्राइटनेस मिलता है जो कि आपको इंडोर आउटडोर में सफिशिएंट ब्राइटनेस दे देगा। कोई भी चीज़ आप कंटेंट कंज्यूम कर सकते हो। काफ़ी अच्छा डिस्प्ले दिया गया है, डिस्प्ले साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। बॉडी रेशियो के हिसाब से एज टू एज डिस्प्ले मिलता है जिसमें बिजल बहुत ही कम मिलता है। अगर इसका camera के बात करूँ तो camera में भी आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, नाइट मोड का भी सपोर्ट है। इसमें ओ आई एस है बट आपको वो फुल एच डी में ही सपोर्ट मिलेगा, आपको फोर के में कोई भी ओ आई एस देखने को नहीं मिलता है। बाकी कुछ camera सैम्पल्स मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। 50 मेगापिक्सल का जो सेंसर है वो बाय डिफ़ॉल्ट 12 मेगापिक्सल की फ़ोटोज़ लेता है और अगर आप उसको हाई रेज में सेट करके 50 मेगापिक्सल का भी फ़ोटोज़ खींच सकते हो। तो इसमें जो मेन camera है उसमें ओ I S का सपोर्ट है, जिसमें अल्ट्रा स्टडी मोड ऑन करके आप वीडियोस, स्टेबल वीडियोस भी ले सकते हो। ओवरऑल अगर इसका camera देखा जाए तो डे टाइम में तो काफ़ी बेस्ट है, बट लो लाइट में थोड़े से एवरेज फ़ोटोज़ लेता है, काफ़ी अच्छे दिखते हैं, थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं जो इसका ओवरऑल प्रोसेसिंग के बाद जो फ़ोटोज़ है, बाकी उसमें भी डिटेल्स कैप्चर ठीक ठाक कर लेता है। और इसका जो फ्रंट camera है वो 16 मेगापिक्सल का है, जिसमें आपको वाइड एंगल सेल्फीज़ मिल जाएंगे जो कि ठीक ठाक फ़ोटोज़ आते हैं, और वो भी लो लाइट में थोड़ा सा एवरेज परफॉर्म करता है, बट डे लाइट में या फिर अच्छे लाइट कंडीशन में वो भी काफ़ी अच्छे फ़ोटोज़ ले लेता है। फ्रंट camera में आपको कोई भी फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं मिलेगा, बस फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्ड आप कर सकते हो। बाकी इसका जो डिस्प्ले पैनल है वो एच डी आर को सपोर्ट करता है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देता है जो कि काफ़ी स्मूथ फील होता है। काफ़ी सारे ऐप्स में वो सपोर्ट करता है और बहुत सारे में नहीं करता है, तो वो एक लिमिटेशन है इस डिवाइस का। बाकी ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस डिवाइस का जो प्रोसेसर है वो भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ पे सेवन एटी टू जी स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दिया गया है जो कि लेटेस्ट है, और आपको इसमें जो बैटरी है वो फाइव थाउजेंड एम एच का मिलेगा, जिसकी वजह से इस phone का जो बैटरी बैकअप और परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी अच्छा डे टू डे यूसेज में मिलने वाला है। और gaming के हिसाब से अगर देखा जाए तो मैं उसका भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, उसमें भी आपको ठीक-ठाक परफॉर्मेंस मिलने वाला है। सो, इस डिवाइस में आपको टॉप बॉटम में I R blaster भी देखने को मिलता है, जो इसका स्टीरियो स्पीकर है। तो ऊपर में भी एक स्पीकर का होल आपको देखने को मिल जाएगा जिसमें ये स्टीरियो साउंड क्रिएट करता है। बाकी ये था इसका एक छोटा सा review वीडियो। ओवरऑल अगर आपको इसमें gaming के लिए अलग मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा और camera आउटपुट के लिए भी एक अलग से वीडियो आएगा। बाकी आपको कोई भी क्वेरी रहे तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thanks for watching. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।